हे गाइस, आज से मैं एक न्यू Korean Drama स्टार्ट करने वाली हूँ, जो कि हाल ही में ही रिलीज हुआ है और इस ड्रामा का नाम है The Deal. ये बेसिकली एक सस्पेंस मिस्ट्री थ्रिलर सीरीज है। अगर आप लोगों को सस्पेंस वाले सीरीज देखना पसंद है तो आप डेफिनेटली इसको देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के कहानी शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है और हम दो फ्रेंड्स को देखते हैं, जिसमें से एक का नाम जुनसंग होता है और दूसरे का नाम जेहो होता है। पता चलता है कि जुनसंग रिसेंटली अपनी मिलिट्री सर्विस कंप्लीट करके वापस आ चुका था। यहाँ पर वो दोनों किसी का वेट कर रहे थे, लेकिन तीसरे दोस्त ने लास्ट मोमेंट पर कैंसिल कर दिया था। तभी जेहो बताता है कि उसका एक और फ्रेंड है जो आज रात उन्हें ज्वाइन करने वाला है। जिस फ्रेंड के बारे में वो बता रहा था उसका नाम मिनवू होता है और वो उन दोनों का पुराना क्लासमेट था। थोड़ी ही देर में मिनवू वहाँ पर पहुँच जाता है। मिनवू उन दोनों से कहता है कि उसको 12 बजे से पहले घर पहुँचना है, वरना उसकी मॉम टेंशन लेगी। वो दोनों उससे कहते हैं हम तुम्हें 12 बजे के पहले टैक्सी में बिठा देंगे। यहाँ से कहानी आ जाती है नेक्स्ट मॉर्निंग। जुनसंग जैसे ही उठता है तो उसे अंदर वाले कमरे से आवाज आ रही थी। वो बहुत डर जाता है। वो जेहो को उठाने लग जाता है और उसको बताता है कि लगता है कि वो उठ चुका है। अब वो दोनों अच्छे से पूरे घर को पैक करते हैं। जुनसंग जैसे ही उस अलमारी को खोलता है तो उसके अंदर से एक लड़का बाहर निकलता है जिसको उन दोनों ने बंद करके रखा था। यहाँ से कहानी आ जाती है बारह घंटे पहले, जब वो तीनों ड्रिंक करने के लिए बैठे हुए थे। वो दोनों तो अभी भी होश में थे, लेकिन मिनवू पूरी तरीके से ड्रंक हो चुका था। पता चलता है कि मिनवू के डैड की डेथ बहुत साल पहले ही हो गई थी और वो अपनी मॉम के साथ रहता था। जेहो जुनसंग से पूछता है, तुम्हारे फ्यूचर का क्या प्लान है, क्या तुम अपने डैड के रेस्टोरेंट में काम करने वाले हो? तो जुनसंग बताता है, बहुत साल पहले वो एक जगह पर पार्ट टाइम जॉब करता था। वहाँ पर उसके साथ एक आदमी था जो हमेशा अपने मोबाइल में कुछ करता रहता था। ये सब देखकर जुनसंग बहुत ही क्यूरियस हो जाता है। वो उस बंदे से पूछता है कि तुम क्या देखते रहते हो? तो वो लड़का कहता है, ये पैसे कमाने का एक तरीका है जिससे तुम कम टाइम में बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। ये सब देखकर जुनसंग भी वो सब स्टार्ट कर देता है। शुरू शुरू में उसे बहुत सारे पैसे आ रहे थे। वो उस चीज में इतना ज्यादा इन्वॉल्व हो गया कि एक दिन उसने सारे पैसे दांव पर लगा दिए, जिसकी वजह से उसका सारा पैसा डूब गया। इसलिए फाइनली उसने सब कुछ बंद कर दिया। तभी उसका फ्रेंड कहता है, मुझे इस गेम के बारे में सारा नॉलेज है, तुम एक काम करो, तुम सारे पैसे मुझे दे दो, जितना भी प्रॉफिट आएगा मैं तुम्हें वापस कर दूंगा। इसी चक्कर में जुनसंग ने लोन शार्क से बहुत सारा लोन ले लिया, लेकिन कुछ ही टाइम में उसका दोस्त सारा पैसा लेकर भाग गया और इसी चक्कर में उसके ऊपर बहुत सारा कर्ज है। जेहो उससे पूछता है, तुम्हारे डैड ने सारे पैसे चुका दिए थे ना? यहाँ से सीन आ जाता है फ्लैशबैक में, जब जुनसंग अपनी मिलिट्री सर्विस कंप्लीट करके वापस आ रहा था, तब उन लोन शार्क्स ने उसे किडनैप कर लिया और वो लोग ज़बरदस्ती अपना पैसा मांगने लग गए। उसने लिया था सिर्फ़ टेन मिलियन, लेकिन इंटरेस्ट के साथ वो बढ़ते बढ़ते फोर हंड्रेड मिलियन हो गया। फिर वो लोग उसे एक टेबल से बाँध देते हैं और कहते हैं, अगर तुमने हमें सारे पैसे नहीं दिए तो हम तुम्हारा सारा ऑर्गन निकाल लेंगे। प्रेजेंट में वो दोनों मिनवू को अपने कंधे पर उठाकर घर लेकर जा रहे थे। घर आकर वो दोबारा से बातें करने लग जाते हैं। जुनसंग जेहो से कहता है, अगर मैंने सारे पैसे नहीं चुकाए तो वो लोग मेरा सारा ऑर्गन निकाल लेंगे। फिर वो बताता है, उसको ऐसा लगा कि उसके डैड ने सारे पैसे चुका दिए होंगे, लेकिन अभी भी बहुत सारा पैसा रह गया है। वो कहता है कि उसे ऐसा लगा मिलिट्री सर्विस से आने के बाद वो अपनी लाइफ नए सिरे से स्टार्ट करेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो पाया, बल्कि उसकी लाइफ तो बर्बाद हो चुकी है। जेहो उससे कहता है, उन लोगों को जाकर बोलो ये सारा काम इलीगल है। तो जुनसंग कहता है, तुम तो स्कूल टाइम से ही पढ़ने में बहुत अच्छे हो और जल्दी ही तुम डॉक्टर बनने वाले हो। अगर तुम्हारी लाइफ में थोड़ी बहुत गड़बड़ हो भी गई तो तुम्हारा ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं है। अगर मैंने एक भी गलती की तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। यहाँ पर हमें पता चलता है कि जेहो की लाइफ कुछ अच्छी नहीं चल रही थी। जिस कॉलेज में वो पढ़ रहा था वहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गया था और वो जल्द ही कॉलेज से एक्सपेल होने वाला है। पता चलता है कि जेहो के साथ और भी लोग थे और उन सारे लोगों ने मिलकर एग्ज़ाम में चीटिंग की थी, लेकिन वो लोग नहीं पकड़े गए और जेहो पकड़ा जा चुका था और इसकी वजह से सिर्फ़ उसे ही कॉलेज से एक्सपेल किया जा रहा था। लेकिन ये बात वो जुनसंग को नहीं बताता है। उसी टाइम पर मिनवू के फ़ोन पर उसकी मॉम का कॉल आ रहा था। तभी उन्हें याद आता है, मिनवू ने उनसे कहा था कि उसे 12 बजे के पहले घर पहुँचना है। जुनसंग उससे कहता है, हम लोग इसे टैक्सी में बिठाकर घर भेज देते हैं। लेकिन तभी जेहो के मन में एक आइडिया आता है। उसे याद आता है कि उसके साथ जितने भी लोग चीटिंग में इन्वॉल्व थे वो लोग आराम से कॉलेज में घूम रहे थे और जेहो एक्सपेल होने वाला है। अब यही सब सोचकर वो मिनवू की मॉम का फ़ोन उठा लेता है। मिनवू की मॉम पूछती है, तुम अभी तक घर क्यों नहीं आए हो? तुमने मुझे बताया भी नहीं कि तुम जा कहाँ रहे हो। जेहो जवाब में बोलता है, तुम्हारा बेटा हमारे साथ है और अगर तुम उसे ज़िंदा देखना चाहती हो तो दोबारा से यहाँ पर कांटेक्ट मत करना और साथ ही में वन बिलियन वॉन पैसे तैयार रखना और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हारे बेटे की जान भी जा सकती है। ये सब सुनकर जुनसंग को बहुत अजीब लगता है। उसको तो ऐसा लगता है कि जेहो मज़ाक कर रहा है। वो पूछता है, तुम्हारे कॉलेज में तुम्हें एक्टिंग भी सिखाते हैं क्या? तुम्हारी बातें सुनकर तो मैं डर ही गया। तुमने उनसे वन बिलियन पैसे मांगे और फ़ोन रख दिया। ये कैसा मज़ाक कर रहे हो? जेहो कहता है, मैं मज़ाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सीरियस हूँ। जुनसंग को बहुत गुस्सा आ गया था। वो जेहो के हाथ से फ़ोन छीनने लगता है और कहता है, तुम ऐसा मज़ाक कैसे कर सकते हो? जेहो कहता है, मैंने तुमसे पहले भी कहा, मैं कोई मज़ाक नहीं कर रहा हूँ। जुनसंग कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, ये बहुत बड़ा क्राइम है, हम दोनों जेल भी जा सकते हैं। तो जेहो कहता है, अगर उन लोगों ने हमें ट्रैक किया, तभी तो हम जेल जाएँगे। अगर हमने मिनवू का फ़ोन बंद कर दिया तो वो लोग हमें ट्रैक नहीं कर पाएँगे। और रही सीसीटीवी की बात तो वो लोग थोड़ी ना पूरे शहर का कैमरा चेक करेंगे। उनको तो पता भी नहीं है कि मिनवू किस लोकेशन पर आया है। और पब के अंदर भी हमने कार्ड से नहीं बल्कि कैश से पेमेंट किया था। जुनसंग कहता है, अगर तुमने अपना ये पागलपन बंद नहीं किया तो मैं खुद ही पुलिस को कॉल करूँगा। तो जेहो कहता है, अगर तुमने पुलिस को कॉल किया तो तुम भी जेल जाओगे, क्योंकि इन सब चीजों में तुम मेरे पार्टनर हो। तुम मिनवू को अपने कंधे पर उठाकर लेकर आए हो। तुम्हें क्या लगता है, तुम बच जाओगे? जुनसंग कहता है, तुम्हारा दिमाग काम नहीं कर रहा है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? जेहो कहता है, अगर हमें वन बिलियन मिल गया तो हम आधा आधा बांट सकते हैं। लेकिन फिर भी जुनसंग मानने को तैयार ही नहीं था। वो मिनवू का फोन छीनने लग जाता है। वो जेहो से कहता है, अगर तुमने ये सब बंद नहीं किया तो हमारी पूरी लाइफ बर्बाद हो जाएगी और तुम्हारी लाइफ तो इतनी अच्छी है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? तो जेहो कहता है, तुम्हें किसने बोला कि मेरी लाइफ अच्छी है? फिर वो जुनसंग से कहता है, तुम्हारे पास पाँच मिनट है, तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें क्या करना है। लेकिन फिर भी जुनसंग नहीं मानता। वो उसके हाथ से फोन छीनने लग जाता है और उन दोनों के बीच में लड़ाई चालू हो जाती है। वो दोनों बुरी तरीके से एक दूसरे को मारने लगते हैं। उसी टाइम पर जेहो उस फोन को फ्रिज के नीचे फेंक देता है और कहता है, अगर हमने पूरी जिंदगी भी काम किया तब भी हम इतने पैसे नहीं कमा पाएँगे और मिनवू के पास तो बहुत पैसे हैं, वो इतने पैसों का करेगा क्या? अगर हमने गरीब फैमिली में जन्म लिया है तो इसमें हमारी गलती नहीं है। मिनवू बहुत ही फॉर्चुनेट है कि उसने अमीर फैमिली में जन्म लिया है। तुम्हारे पास पाँच मिनट है, तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें क्या करना है। फिर जेहो एक कन्वीनियंस स्टोर पर आ जाता है और वहाँ पर आकर वो बहुत सारे डक टेप्स और केबल टाइज खरीदता है। इस तरफ जुनसंग को मिनवू का फोन मिल गया था, लेकिन पता चलता है कि उस फोन की बैटरी खत्म हो चुकी थी। अगले सीन में हम मिनवू की मॉम को देखते हैं जो एक एक्सपर्ट से मिलने के लिए आई हुई थी। एक्सपर्ट उनको बताता है, तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, एक तो तुम पुलिस वालों के पास जा सकती हो और दूसरा ऑप्शन ये है कि तुम इस मैटर को प्राइवेटली डील कर सकती हो। लेकिन प्राइवेटली डील करने का एक नुकसान है, कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर तुमने उनको पैसे दे भी दिए तब भी वो हॉस्टेज को मार देते हैं। दूसरी तरफ जुनसंग उस फोन को चार्ज करके मिनवू की मॉम को फोन करने ही वाला था, लेकिन तभी वहाँ पर जेहो पहुँच जाता है और उसके हाथ से फोन छीन लेता है। फिर वो जुनसंग को रूम से बाहर निकाल कर मिनवू के पूरे बॉडी को डक्ट टेप से बांध देता है और उसके बाद उसकी फोटोज क्लिक करके उसकी मॉम को भेज देता है। इतने में जुनसंग अंदर आकर उसको मारने लग जाता है। पूछता है, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? तुम्हें हो क्या गया है? तुम तो ऐसे नहीं थे। इतने में मिनवू होश में आ जाता है और पूछता है कि तुम लोग कौन हो? वो चिल्ला चिल्ला कर हेल्प मांगने लगता है। उसी टाइम पर जुनसंग एक बुक लेकर उसके सर पे जोर से मारता है। पहले तो वो डर ही जाते हैं, उनको लगता है कि वो मर गया, लेकिन जेहो चेक करके बताता है कि वो मरा नहीं है, बस बेहोश हुआ है। जुनसंग कहता है अभी भी देरी नहीं हुई है, हम इसको हॉस्पिटल पहुंचा देते हैं और इसकी मॉम से कह देंगे कि हम लोग ड्रंक होकर मजाक कर रहे थे, मुझे पूरा भरोसा है इसकी मॉम हमें माफ कर देगी। उसी टाइम पर पुलिस वाले वहां पर पहुंच जाते हैं। वो दोनों बहुत डर गए थे। वो मिनवू को वहीं के अलमारी में बंद कर देते हैं। पुलिस वाले उनको बताते हैं कि तुम्हारे नेबर्स ने कंप्लेंट किया है कि यहाँ से बहुत ज्यादा आवाज आ रही थी, क्या तुम दोनों ने लड़ाई की है? जेहो कहता है हमने कोई लड़ाई नहीं की है, बस थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट हो गया था। पुलिस वाले कहते हैं हमें तुम्हारा घर चेक करना है, क्या तुम दोनों यहाँ पर अकेले हो? फिर वो कहते हैं घर देखकर ऐसा लग नहीं रहा है कि तुम दोनों ने बस आर्ग्यूमेंट किया है, देखकर ऐसा लग रहा है कि तुम दोनों ने गंदी वाली फाइट की है। तभी वो ऑफिसर कबर्ड की तरफ बढ़ने लग जाता है। जुनसंग समझ गया था कि वो बुरी तरीके से फंसने वाले हैं, इसीलिए वो एकदम से जाकर जेहो का कॉलर पकड़ लेता है और वो उसे लड़ने लग जाता है। फिर वो उसे इशारों में कहता है मुझे हिट करो। वो पुलिस वालों को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए ऐसा कर रहा था। जब पुलिस वाले उन्हें रोकने के लिए आते हैं तो वो उनको भी मारने लगते हैं। जुनसंग जेहो का गला दबाने लगता है, तभी पुलिस वाला उसे बेहोश कर देता है। पता चलता है कि जिन लोगों ने कंप्लेंट किया था वो इनके पड़ोसी थे और वहाँ पर जो भी आवाज हो रही थी वो उन्हें सुनाई दे रहा था। वहाँ पर जो लड़की रह रही थी उसका नाम सुएंग था और वो जल्द ही पुलिस ऑफिसर बनने वाली थी। उन दोनों को पता था कि अंदर जाते वक्त उन लोगों ने तीन लड़कों को देखा था, लेकिन पुलिस बस दो ही लड़कों को पकड़ कर ले जा रही थी। ये बात सुएंग को बहुत ही अजीब लगती है। फिर अगले सीन में वो लोग उन दोनों को पुलिस स्टेशन लेकर आते हैं और कहते हैं हमें रिटर्न में स्टेटमेंट चाहिए, यहाँ पर सब कुछ मेंशन करो कि तुम दोनों क्यों लड़ रहे थे और अगर तुम दोनों का स्टेटमेंट मैच नहीं हुआ तो हम तुम दोनों को जेल में डाल देंगे। अब जुनसंग से कंट्रोल नहीं होता, वो पुलिस वालों को कहता है मुझे आपको कुछ बताना है। इसके पहले कि वो और कुछ बोलता तभी वहाँ पर एक दूसरा ऑफिसर आ जाता है और कहता है एक इमरजेंसी आ गई है। वो कहता है एक लेडी मिसिंग है, हम उसका फोन भी ट्रेस नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उसका फोन ऑफ है। ये सुनते ही उन दोनों को याद आता है जेहो ने कहा था अगर हमने मिनवू का फोन बंद कर दिया तो पुलिस वाले हमें ट्रैक नहीं कर पाएंगे। और रही बात कैमरास की, तो फाइव किलोमीटर के रेडियस में बहुत सारे कैमरास हैं और इतनी जल्दी सारा कुछ चेक करना पॉसिबल नहीं है। यही सब सोचकर जुनसंग अपना मन बदल लेता है। फिर पुलिस वाले उन्हें एक वार्निंग देकर छोड़ देते हैं। बाहर आकर वो जेहो से पूछता है क्या तुम सच में ये करने वाले हो? तो जेहो कहता है मैंने मिनवू की मॉम को ऑलरेडी उसका फोटो भेज दिया है, अब मैं पीछे नहीं हट सकता। तभी जुनसंग को याद आता है उसे उन लोन शार्क्स को बहुत सारे पैसे वापस करने हैं और उसने एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन भी किया था। अब यही सब सोचकर वो जेहो से पूछता है तुम श्योर हो क्या कि तुम्हें वो सारे पैसे मिल जाएंगे और मिनवू का क्या, क्या तुम उसे बाद में जाने दोगे? जेहो कहता है हम उसे जाने देंगे क्योंकि मेरे पास एक प्लान है। फिर वो दोनों घर आकर मिनवू को कबर्ड से बाहर निकालते हैं और एक बार भी उसे डायरेक्टली बात नहीं करते, बल्कि जेहो एक वॉइस ऐप को यूज करके उसी के थ्रू।
मिनवू से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन मिनवू शांत बैठ ही नहीं रहा था। वो बहुत चिल्लाने लगता है। तभी जुनसंग उसको पकड़ के शांत करता है। अब जेहो उस वॉइस ऐप के थ्रू मिनवू से कहता है, तुम किडनैप हो चुके हो, अगर तुमने कोऑपरेट किया तो हम तुम्हें जाने देंगे। उसी टाइम पर मिनवू जुनसंग का नाम लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे बेवकूफ समझते हो? तुम्हें क्या लगा मैं तुम्हें पहचान नहीं पाऊंगा? और इसी सीन के साथ एपिसोड वन यहीं पर खत्म हो जाता है। अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.